जय हिंद दोस्तों, कैसे आप सब? तो बहुत सारे लोग बोल रहे थे सचिन और जो ट्रेड टेस्ट था उसमें आप बाहर क्यों हुए? तो यार देखो, मैं सब कुछ बताऊंगा आपको, टाइम नहीं मिल रहा था इसलिए मैं आपको वीडियो बना के बता नहीं पा रहा था। देखो, जब सेंटर पे गया तो फिर सेंटर पे जाने के बाद सुबह पाँच या छः बजे, मतलब साढ़े पाँच बजे से मेरा रिपोर्टिंग स्टार्ट हो गया, मतलब लोगों का जो अंदर ले जाना वो सब स्टार्ट हो गया, ठीक है, साढ़े पाँच बजे। धीरे धीरे छः बजे तक हम लोग को अंदर मतलब डाल दिया गया था। अंदर जाने के बाद बैग वगैरह फोन सब कुछ जमा हो गया था वहाँ पे, कुछ भी नहीं था हम लोग के हाथ में कि हम लोग कोई फोटो वीडियो लें और बनाएं और मतलब जैसे अपने अपने चैनल पे डालें, ये सब उन लोग करने नहीं देते थे। अब फोन तुरंत जमा हो जाता था, बैग के सहित फोन जमा। देखो, जब अंदर बैग जमा हो गया उसके बाद से धीरे धीरे धूप भी होना स्टार्ट हो गई। मतलब पूरा एक्यूरेट डाटा पता है, ऐसा नहीं कि कोई डाटा नहीं पता है, सारा डाटा पता है। मैं ये भी बताऊंगा कितने लोग क्वालिफाई हुए हैं, कितने लोगों का मतलब मेडिकल में कितने लोग गए हैं और कितने लोग जो है मेडिकल के पहले ही डिस्क्वालीफाई हो गए, जैसे मेरे मेरी तरह, ठीक है, सब कुछ बताऊंगा। तो जब यहाँ पे प्रोसेसिंग हो रहा था, प्रोसेसिंग होने के बाद हम लोग को पहले बैठाया गया फिजिकल के लिए, ठीक है, फोन वगैरह जमा हो गया। उसके बाद प्रोसेसिंग करने के बाद अंदर ले गए, पहले पीएसटी हुआ हम लोग का। पीएसटी कराने के बाद आ, फिर उसके बाद हम लोग का चेस्ट नंबर दिया गया। चेस्ट नंबर देने के बाद चेस्ट नंबर देने के बाद मेरे भाई रनिंग हुआ। रनिंग देखो बहुत ही ज्यादा धूप था तब हुआ रनिंग हम लोग का। और मेरे भाई जब रनिंग हो गया, रनिंग होने के बाद फिर जब अंदर ले गए वो लोग, अंदर ले जाने के बाद देखो जो रनिंग कराया वो एडीजी वगैरह कुछ थे, मतलब काफी हाई पद पे थे वो वो जेंट्स थे, ठीक है ना, वो कोई लेडीज नहीं थी, जेंट्स थे जिन्होंने हम लोग का पीएचडी वो पी पीईटी कराया, पीएचडी कराया, दोनों लोग जेंट्स थे, काफी अच्छे लोग थे, ठीक है। किसी को ना मतलब चेस्ट में बाहर कर रहे थे, एक दो लोग चेस्ट में बाहर भी हुए जिनका मतलब काफी ज्यादा कम था, पांच सेंटीमीटर छह सेंटीमीटर कम था, तो उनको तो बाहर जाना ही है, ठीक है, उनका किसी किसी तरह भी वहां पे करा नहीं पाए थे वो लोग। और एक भाई था जिनका मतलब तीन सेंटीमीटर सीना कम था, सतहत्तर सतहत्तर शायद था सीना, उसको क्या है पुशअप्स वगैरह मरवा के, पुलअप्स वगैरह मरवा के वहीं पे उसका कंप्लीट करा दिया गया। लगभग पांच से छह बार उसका मतलब रिट्राई किया गया। पांच से छह बार रिट्राई करने के बाद उसका मतलब क्वालिफाई कर दिया गया था चेस्ट, ठीक है। तो ये सब वहां पे प्रोसेस प्रोसेस हुआ था। उसके बाद मेरे भाई जब आई बारी आई ट्रेड टेस्ट की, तो जब ट्रेड टेस्ट की बारी आई तो मुझे ऐसा लगा कि मैं मतलब ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई कर ले जाऊंगा, ठीक है, क्योंकि मैंने ट्रेड टेस्ट के लिए, मेरा कुक से था, ठीक है, मैंने ट्रेड टेस्ट के लिए काफी अच्छी तैयारी की थी मेरे भाई। घर पे मैंने रोटी बनाना भी सीखा था, क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा मैंने रोटी बनाना बिल्कुल गोल रोटी बनाना सीख लिया था, बहुत अच्छी खासी रोटी बना लेता था। उसके बाद से मेरे भाई सब्जी भी बनाना सीख लिया था, सब्जी बनाया था अपने घर पे, किस तरह से मसाले डाले जाते हैं, किस तरह से तड़का लगाया जाता है, ये सब मैंने सीख लिया था, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं था। मैं कुक की तैयारी अच्छे से करके गया था। हाँ, मैं मानता हूँ कि मैं पहले से नहीं करता था, लेकिन एक महीने के एक महीने में मैंने सब कुछ सीख लिया था। मैंने तैयारी कैसे किया था वो भी आपको बता रहा हूँ। देखो, दोस्तों देखो, मैं जब ट्रेड टेस्ट की तैयारी कर रहा था ना, तो पेज पे लिख लिख के मतलब कि किचन के इक्विपमेंट क्या क्या होते हैं, मसाले कौन कौन से होते हैं, इंग्लिश हिंदी सबका नाम, और दाल कौन कौन सा होना चाहिए, मतलब इंग्लिश हिंदी उसका भी नाम, सब कुछ मैंने देखो लिख के रखा था। ये देखो ये पेज पे, ठीक है, ये सब लिख लिख के मैं याद कर लिया था, हर एक चीज याद कर लिया था, किस तरह से अगर कोई कुछ भी पूछे वहां पे तो मुझे किस तरह से जवाब देना है। और अच्छे खासे मैंने तैयारी कर लिया था। कुक ट्रेड के लिए मैंने अच्छा खासा तैयारी कर लिया था। मुझे ऐसा लगता था कि मतलब मेरा जो ट्रेड टेस्ट है वो मैं क्वालिफाई कर ले जाऊंगा, क्योंकि एक महीने मैंने सिर्फ उसी को मतलब तैयारी किया था, मैं कोई और मतलब पढ़ाई किया ही नहीं था एक महीने तक, क्योंकि crpf Trademan के लिए मैंने काफ़ी अच्छा तैयारी किया था। और जब मेरा ट्रेड टेस्ट स्टार्ट हुआ, ठीक है, ट्रेड टेस्ट मेरा कब स्टार्ट हुआ, ट्रेड टेस्ट स्टार्ट होने के पहले मेरे भाई मतलब इतना ज़्यादा धूप में बैठा दिया था, इतना ज़्यादा गर्मी हो रहा था कि मैं एक दो बार चक्कर खा के गिर भी गया था, मतलब वहीं पे लेटा हुआ था। कि जो मेरे साथ वहाँ पे ट्रेड टेस्ट मेडिकल फिजिकल किए हैं, अगर वो सब वीडियो देख रहे हैं उनको पता होगा कि मैं किस तरह से वहाँ पे लेटा हुआ था। दो दो तीन बार मुझे शायद बिल्कुल भी चक्कर आ गया था। मैं वहाँ पे मतलब बैठ के, कभी बैठ के मैं ऐसे सोया हुआ था, कभी लेट के सोया हुआ था। जो भी देख रहे थे वो लोग समझ जा रहे थे कि काफ़ी ज़्यादा तबीयत खराब थी। और जब मैं मतलब वहाँ पे सेंटर पे गया था, उसके दो दिन पहले मेरा तबीयत बहुत ज़्यादा खराब था, मैं दवा खा के वहाँ पे गया था सेंटर पे, ठीक है, इसीलिए मेरा तबीयत और भी ज़्यादा खराब हो गया था। तो इतना कुछ होने के बाद जब टेस्ट की बारी आई और वहाँ पे जब मैं गया तो देखा कि कोई लेडीज़ थी, ठीक ना, कोई लेडीज़ ऑफिसर थी, वो हम लोग का ट्रेड टेस्ट ले रही थी। तो अब मुझे तभी समझ में आ गया था कि कुछ तो गड़बड़ हो रहा है यहाँ पे, ठीक है, या फिर कुछ तो गड़बड़ होने वाला है। क्योंकि अगर कोई जेंट्स है ना वहाँ पे, जैसे कि कोई मतलब जेंट्स है, वो समझता है किसी की फीलिंग्स को, लेकिन वो जो वो जो लेडीज थी ना मेरे भाई, मुझे मुझे पता है, ठीक है ना, जितने लोग वहाँ गए थे उनको भी पता होगा, काफी ज्यादा एटीट्यूड और घमंड उसके अंदर भरा हुआ था, ठीक है, बहुत ही ज्यादा यार। कोई भी बात होता था ना वो अपनी बड़ाई करती थी, कुछ भी वो किसी की बात नहीं मानती थी। अगर कोई बंदा कुछ बोल रहा है ना उसको उसी उसी के बात में फंसा दे रही थी वो। आप एक बात बताओ, अगर कोई लड़का crpf Trademan की तैयारी कर रहा है तो क्या वो खा, खाना बनाने जाएगा होटल पे? अगर वो लड़का होटल पे खाना बनाने जाएगा तो वो फिर तैयारी कैसे करेगा? यहाँ पे अस्सी परसेंट अट्ठासी परसेंट में मेरिट बनती है crpf Trademan की, तो फिर वो अस्सी परसेंट अट्ठासी परसेंट कैसे लाएगा यार होटल पे काम करके? वो लोग मतलब वो जो लेडीज थी उसका कहने का मतलब सीधा सीधा इतना था कि आपको होटल पे काम करना आना चाहिए, आपने होटल पे काम किया होना चाहिए। तो ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई होटल पे काम भी करे और पढ़ाई भी कर ले, अस्सी से अट्ठासी परसेंट नंबर कैसे कोई लाएगा? तो वो ये संभव तो मुझे नहीं लगता है कि है का मतलब सब लोग नहीं कर पाएंगे, काफी लोग मतलब बहुत ही कम लोग कर पाएंगे। तो ये सब गलत बात है, ये मतलब मुझे बहुत ही बेकार लगा। जब देखो मेरी बारी आई ट्रेड टेस्ट की, पंद्रह लोगों का बैच बना, और जो पंद्रह लोगों का बैच बना ना, तो जिसके जिसके मतलब पास जो लोई थी, पंद्रह लोई थी, वो जो लोई आटे की थी ना, वो शुरू की थी, पहले की थी, पहले बैच की, जब बिल्कुल सुबह की थी, वही सुबह की लोई सब लोग बनाते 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 जा रहे थे और वो इतनी कड़ी हो गई थी ना कि मतलब कोई लड़की भी हो वो भी रोटी ना बना पाए, नहीं बना पाएगी मेरे भाई, ठीक है। जितने लोग वीडियो देख रहे हैं, जितने लोग वहां पे थे वो तो समझ गए होंगे कि मैं क्या बोल रहा हूँ, और जितने लोग नहीं समझ पाए हो ना तो आप एक काम करना, किसी भी आटे के लोई बनाकर इतना बड़ा, उसके बाद उसको छोड़ देना वैसे ही, उसको कई बार मतलब दो तीन बार आप यूज कर सकते हो। उसके बाद चार पांच बजे तक आप उसको यूज करना, ठीक है। देखोगे कि एक, एक टाइम ऐसा आएगा कि वो लोई बिल्कुल सूख जाएगी, बिल्कुल भी उसका कुछ नहीं बनाया जा सकता। लेकिन हम लोग वो जो है ना लेडीज ऑफिसर थी वो टाइम भी दे रही थी कि मतलब इतने टाइम में आपको बनाना है। तो हम लोग क्या किए कि उस लोई को लिए और थोड़ा बहुत पानी मिला के इस तरह से गीला किए, हल्का फुल्का गीला होने के बाद वो बोलिए, मतलब सबका नाम बोल लिए, ठीक है, सबका नाम बोल लिए। और मतलब नहीं नहीं, सबसे पहले उन्होंने पूछा कि कोई स्पेशल कुछ भी बना सकता है क्या, मतलब कोई भी लड़का यहाँ पे स्पेशल कोई चीज बना सकता है क्या, मतलब एक्सपर्ट होना चाहिए उस चीज में। तो सब लोग सब लोग अपना अपना तर्क दे रहे थे। कोई कह रहा था मैं मटर पनीर बना सकता हूँ, मैं भी बोल सकता था वहां पे कि मैं मटर पनीर बना रहा हूँ, लेकिन मेरे दिमाग में बिल्कुल ये चल रहा था कि ये जो बोलेगी ना उसी को, उसी के बातों में फंसा देगी वो। तो जो वहां पे कोई एक दो लड़के थे वो लोग बोले कि हाँ मैम मैं मटर पनीर बना सकता हूँ, तो वो लगी पूछने, एक बोला कि मैं गोभी की सब्जी अच्छे, अच्छे खासे बना सकता हूँ, तो वो लगी पूछने कि गोभी की सब्जी बना तो गोभी को कैसे काटोगे, तो वो बेचारा कुछ भी बोल रहा तो उसी के बातों में फंसा दे रही है। मतलब कोई भी बंदा अगर कुछ भी बोले तो उसी को बात, उसी के बातों में उसको फंसा दे रही थी। तो मुझे समझ में आ गया, कहती बोलना यहाँ पे बेकार है, बोलने से अच्छा है चुप रहो, जो वो कराने जाए वो लास्ट में वो करके दिखा दो तो उसको समझ में आ जाएगा। तो इसीलिए मैं कुछ बोला नहीं वहां पे, ठीक है। और कुछ कोई भी नहीं बोला, मैं ही नहीं, कोई भी नहीं बोला, एक ही दो लोग वहां पे बोले थे। उसके बाद से क्या हुआ कि सबका नाम बोला गया अलग अलग से, किसी को रोटी बनाना था, किसी को पराठा बनाना था। तो पराठा भी तीन कोन का बनना चाहिए, ठीक है। तो सबको बनाने के लिए दिया गया। और फिर उसका जब मेरी बारी आई, मेरा नाम बोला वहां पे, तो उस, उन्होंने कहा कि सचिन आप पराठे बनाओ, ठीक है। आप सूखी लोई का पराठा मेरे भाई कौन बनाएगा, नहीं बन रहा था। तो इतना बड़ा, मतलब पहले तो देखो पहले सर्किल में बना दिया मैंने, इतना बड़ा सर्किल में बनाने के बाद उसको थ्री फोल्ड किया, थ्री फोल्ड करने के बाद उसका तीन कोना निकालना था, कोना नहीं निकल रहा था बस, हाँ थोड़ा टाइम लगा मुझे, मान के चलो बीस तीस सेकंड इतना लग, लग गया होगा, क्योंकि बन नहीं रहा था रोटी, मतलब रोटी बन नहीं रहा था, बहुत ही ज्यादा कड़ा हो गया था उसका लोई। तो किसी तरह से मैंने पराठा बना दिया और मेरा पराठा इतना अच्छा बना था कि तीन गोल का बिल्कुल प्रॉपर बना था। तो मुझे ऐसा लगा कि अब तो मैं ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई हो गया हूँ, ठीक है। फिर मुझे लगा कि चलो अभी किचन में ले जाएंगे ये लोग, किचन में ले जाएंगे तो वहां तो अपना परफॉर्मेंस मैं दिखाऊंगा ही, जिसके हिसाब से मुझे क्वालिफाई कर देंगे। लेकिन मुझे मतलब मेरे बैच के जितने लोग थे उनको किचन में नहीं ले जाया गया। इसका रीजन मैं बताता हूँ आपको। देखो शुरू का जितना बैच था ट्रेड टेस्ट का, ठीक है, सबको किचन में ले जाया जा रहा था। किचन में ले जाने के बाद उनका ट्रेड टेस्ट अच्छे से हो रहा था और जो भी बंदा किचन में जाके अच्छा परफॉर्म, परफॉर्मेंस कर रहा था उसका क्वालिफाई हो जा रहा था, ठीक है।
तो जो मैडम थी वो शुरू में तो क्या है, मतलब शुरू में उसका एक्टिव था शरीर, वो मतलब शुरू में भेज रही थी लोगों को और मतलब ट्रेड टेस्ट के लिए टाइम भी था शुरू में। फिर जब लास्ट आते आते टाइम भी कम होने, मतलब टाइम भी ज़्यादा हो गया था, शाम होने वाली थी, और जो इनका बॉडी था, बॉडी भी थक गया होगा लास्ट में, मुझे जहाँ तक लगता है ये वहां तक जाते जाते थक गई होंगी। उसके बाद इन्होंने किसी को किचन में नहीं भेजा। मेरे ग्रुप का, मेरे बाद भी ग्रुप थे पंद्रह पंद्रह का, कई लोग कई लोग का ग्रुप था, किसी को भी किचन में नहीं भेजा। इनका बस एक ही काम था, जिनका देखा कि पराठा अच्छा अच्छा बना कि नहीं बना, तो मुझे लगा कि मेरा पराठा अच्छा बना है, मैं यहाँ तो क्वालिफाई हो जाऊंगा, उसके बाद से ले जाएंगे मुझे ये लोग किचन में, किचन में ले जाएंगे तो मैं वहां तो क्वालिफाई कर ही दूंगा, क्योंकि मुझे पता है कैसे क्या करना है। और मैं मैंने ये भी सोचा था कि मुझसे मसाले का नाम पूछेंगे, बिल्कुल अच्छे से बता दूंगा, सब कुछ तैयार कर लिया हूँ। और दालों के नाम पूछेंगे या फिर सब्जियों के नाम पूछेंगे, इंग्लिश हिंदी चाहे जिसमें पूछे मैं बता दूंगा, सब कुछ तैयार करके गया था, ठीक है। लेकिन मेरे भाई आप एक बात बताओ, कुछ भी नहीं पूछा किसी से भी, ना मसालों के नाम पूछा, ना दालों के नाम पूछा, ना सब्जियों के नाम पूछा, ना फलों के नाम पूछा, ना ही कोई किचन इक्विपमेंट के इक्विपमेंट के बारे में पूछा, कुछ भी नहीं पूछा। उसके बाद से बस एक लोई दे दिया, उसके उसको बस कह दिया कि ये बेल के आप पराठा बनाओ, रोटी बनाओ। उसी के हिसाब से आप मुझे डिस्क्वालीफाई कर रहे हो, ये तो बहुत गलत बात है। देखो मैं डिस्क्वालीफाई होने के बाद खुश तब होता कि मतलब हाँ चलो मैं उस लायक नहीं था, मैं डिस्क्वालीफाई हो गया, कोई दिक्कत नहीं होता। लेकिन आप मेरा बिना टेस्ट लिए मुझे डिस्क्वालीफाई कर रहे हो, ये तो गलत बात है कि नहीं? आप बताओ गलत बात है कि नहीं? बिना किसी के बारे में जाने तुम उसको बोल दो कि तुम उस लायक नहीं हो, तो मेरे भाई ये तो दुख होगा ना। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि मुझे काफी अच्छा, मतलब मुझे काफी ज्यादा ये फील हुआ कि यहाँ पे कुछ गड़बड़ चल रहा है। वो जो लेडीज ऑफिसर थी वो काफी ज्यादा मतलब घमंडी थी मेरे भाई। उन, उनको सोचना चाहिए ना कि बंदा इतना कुछ तैयार करके आया है, पेपर निकाल के आया है, फिजिकल निकाल रहा है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में फाइनल करेगा, मेडिकल भी फाइनल करेगा, तो उसको ट्रेड टेस्ट में बाहर क्यों कर रहे हैं? मेडिकल के पहले ट्रेड टेस्ट था, ट्रेड टेस्ट के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन था अगले दिन, उसके बाद से दस आठ दस दिन बाद वो लोग मेडिकल कराते, तो कम से कम मेडिकल तक तो जाने देते। मेडिकल में डिस्क्वालीफाई होता तो कोई दिक्कत नहीं होता। तुम मेरा अच्छे से ट्रेड टेस्ट तो लेते, मेरे मेरे बारे में पूछते तो मैं क्या बना सकता हूँ क्या नहीं बना, किसी से नहीं पता, बस स्पेशल पूछ रहे हो कि स्पेशल किसको क्या बनाने आता है। आप एक बात बताओ, स्पेशल कोई कैसे बना पाएगा यार? कोई होटल में काम थोड़ी कर रहा है, और ना ही कोई, सबको पता है कि कोई भी सर्टिफिकेट का बना के ले गया है तो किसी ना किसी जुगाड़ से तो ले गया होगा। होटल में काम करने वाला लड़का को कभी पेपर निकाल ही नहीं सकता इस जमाने में, क्योंकि इतना हाई कट ऑफ जाती है। तो ये सब कैसे हो सकता है कि मतलब कोई अच्छा, मतलब बिल्कुल ही एकदम समय परफेक्ट कोई मतलब खाना बना के दिखाए, परफेक्ट ही कोई सब्जी बना के दिखाए, परफेक्ट ही कोई छोला भटूरा बना के दिखाए, ऐसा नहीं ना है। तो शुरू में क्या होता था, शुरू में ये बनाने के लिए देती थी, किचन में जाते थे लोग, बना बना लेके आते थे छोला भटूरा, तो वो लोग खिलाते थे, इनको अच्छा लगता था, ये लोग क्वालिफाई करते थे। तो हम लोग को भी तो बोलते कुछ बना के लाने के लिए, किचन में जाने तो देते हम लोग को, नहीं जाने दिया यार। तो फिर दुख होगा कि नहीं होगा? तो यहाँ पे कुछ गड़बड़ हुआ कि नहीं? तो गड़बड़ यही चीज है कि किसी को बिना जाने आप उसको डिस्क्वालीफाई कर रहे हो, तो ये सबसे बड़ी सबसे बड़ी चीज है, ठीक है। अब देखो कुछ लोग बोलेंगे सचिन भाई ऑब्जेक्शन करो, देखो मैं ऑब्जेक्शन भी कर सकता हूँ, ठीक है, इस पे कि मेरा ट्रेड टेस्ट अच्छे से नहीं लिया गया, मैं ऑब्जेक्शन कर सकता हूँ। लेकिन अगर एक बात मतलब समझो आप, ऑब्जेक्शन अगर मैंने किया, उसके बाद इसी लेडी ऑफिसर को बुलाया गया, तो इसके दिमाग में तो बहुत सारी चीज चलेंगी कि ये मैं, मतलब मेरा बेइज्जती कर रहा है, ये सब इसको डिस्क्वालीफाई फिर से करना है, इसी की बेइज्जती करना है। तो वो क्या करेगी, वो बोलेगी कि चलो ठीक है, तुम इतना ही अगर तुमको सब कुछ बनाने आता है, तुम ये बना के दिखाओ, तुम ये बना के दिखाओ, मतलब मुझे किसी तरह से फिर भी वो डिस्क्वालीफाई कर देगी लास्ट में जाके। तो यही चीज बता रहा हूँ कि मैं वहां पे ऑब्जेक्शन भी नहीं कर सकता हूँ यार कि मैं ऑब्जेक्शन करूँ, वहां पे मैं कुछ बोल भी नहीं सकता। अगर कुछ भी बोलता ना तो वो लोग कुछ ना कुछ मुझे जरूर बोलते बोलते या फिर मारते चाहे कुछ भी करते। तो इससे अच्छा था कि मैं शांति होके, और रिजल्ट भी तुरंत नहीं आया। रिजल्ट अगर तुरंत आता ना, वो लोग बोलते तुरंत बोलते कि हाँ तुम डिस्क्वालीफाई हो, तो मैं वहां तुरंत बोल देता कि आप मुझे डिस्क्वालीफाई क्यों कर रहे हो, मेरा टेस्ट मतलब मेरा टेस्ट लो। लेकिन वो तुरंत नहीं बोले, वो बोले कि चलो ठीक है आप लोग जाओ, आपका टेस्ट टेस्ट हो गया, अभी आपका एक, एक दो घंटे में रिजल्ट आएगा। तो एक दो घंटे के बाद रिजल्ट आया। रिजल्ट आने के बाद वो लोग सबका किसी मतलब किसी किसी का नाम बोल के अलग कर रहे हैं, किसी का नाम बोल के अलग कर रहे हैं, इधर बैठा रहे हैं, किसी को इधर बैठा रहे हैं। तो उसमें समझ भी नहीं आ रहा था कौन क्वालिफाई कौन नहीं है। तो हम लोग को लगा चलो हम लोग क्वालिफाई हो गए हैं, यहाँ पे जो 25 बंदे बैठे हुए हैं ये लोग डिस्क्वालीफाई हैं, हम लोग क्वालिफाई हैं। तो फिर बाद में ये हुआ कि हम लोग क्वालिफाई डिस्क्वालीफाई हैं, ये लोग क्वालिफाई हैं। वहां जाके दिमाग खराब हो गया, क्योंकि आप देखो मैं ऑब्जेक्शन भी नहीं लगा सकता था क्योंकि ज्यादा लेट हो गया था। तो यही सब दिक्कत था यार कि मतलब अब तो मन ही नहीं करता ये सब वैकेंसी देखने का, क्योंकि अब मन करता है कि कोई अच्छी खासी वैकेंसी देखो, क्योंकि इतना तैयारी करके अगर कोई बंदा जा रहा है तो उसको खाना बनाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट ना है तो उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाए, तो ये तो गलत हो रहा है नहीं, कुछ तो गलत हो रहा है मेरे भाई। तो यही सब था यार, और कुछ नहीं था। फिर वहां से मैं घर चला आया। जितने लोगों का वहां पे क्वालिफाई हुआ ना, तो वो लोग भी बहुत परेशान है, क्योंकि उन लोग को एक हफ्ते के लिए मेडिकल के लिए, मतलब मेडिकल का डेट दिया जा रहा है एक हफ्ते के लिए। उसके बाद से उसको मेडिकल के बाद रिजल्ट के लिए उसको एक दो, एक से दो दिन मतलब दौड़ाया जा रहा है। तो ये गलत हो रहा है, उनको जल्दी से प्रोसेस करना चाहिए, जल्दी जल्दी करना चाहिए, जिससे कि वहां पे जितने रुके हुए हैं उनका पैसा खर्च ना हो, उनका टाइम खर्च ना हो, ठीक है। लेकिन कोई कुछ नहीं सोच रहा है, सबको अपनी पड़ी है मेरे भाई। चलो ठीक है, आप अपना राय बताओ, आप अपना तर्क बताओ कि क्या सही है क्या गलत है। देखो बाकी सब लोग सही हैं यार, वहां पे कोई भी खराब नहीं है, ठीक है, सब लोग सही हैं। जो लेडी ऑफिसर थी वही खराब है, ठीक है, वही बहुत घमंडी है, उसी को वजह सब कुछ, मतलब मैं बोल रहा हूँ कि वहां पे सब कुछ खराब हो गया, ठीक है। जितने लोग वहां पे थे सब सही थे, बाकी कुछ लोग बहुत ही खराब थे। ठीक है दोस्तों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।